XSS 3.4 question 1 estimate the value of each of the following square roots to the nearest whole number question A root over 410 root over 410 का पहले हम क्या करेंगे इसका remainder find करेंगे तो 410 को हम long division में थब से divide करेंगे ये वन गया एक प्यार और ये वन गया single number तो अगर हम इसको 2 से divide करेंगे तो 2 2 जा डिवाइसर में 2 और कुईटें में 2 देंगे तो 2 2 जा 4 होनेगा तो इसका value आएगा 1 0 next इन दोनों को add करेंगे तो value होगा 4 तो 4 से ये 10 को divide नहीं हो पाएगा क्योंकि ये जो 4 है 4 की बात में हमें और एक number देना परेगा ये जो डिवाइसर में एक number देना परेगा और कुईटें में भी number देना परेगा तो 4 अगर मानलो हमने 1 भी दिया तब भी इसका value कितना आएगा 41 आएगा तो 41 is greater than 10 तो हम क्या करेंगे इसको 0 इस place में हम 0 देंगे तो इधर भी हम 0 देंगे तो 0,0 कितना होगा इधर 0 होगा तो जब भी 0 होगा तो इसमें remainder कितना आएगा 10 आएगा तो remainder हमें मिला 10 next हम इस number से 10 को सब स्टेक करेंगे तब हमें क्या मिलेगा इसकी पहले square नमबर मिलेगा therefore perfect square equal to perfect square perfect square equal to 410 है 410 से जो remainder जब हम sub stack करेंगे तो हमें क्या मिलेगा 400 मिलेगा 400 का मतलब क्या होगा 20 into 20 So 20 into 20 जब करेंगे तो 20 square हम इधर लिख सकते हैं मतलब 20 square है यह root of our 410 का पहला square number है तो हमें यह पहला square number मिलेगा तो अभी हम क्या करेंगे we know that we know that root of our 410 is between is between 20 and 21 20 and 21 का between होगा क्योंकि इसका जो value निकल के आएगा value वो क्या होगा वे 20 और 21 के बिज में ही रहेगा therefore 20 square equal to 20 square का वेलो निकाल लेंगे तो 400 आएगा again 21 square का वेलो निकाल लेंगे तो कितना आएगा 441 आएगा 41 441 से 410 close- 되어 क्योंकि 420 आगे विज में है तो 400 आगे रहेगा *** 441 पीचे हेगा यहां से यहां तक जाने के लिए हमें कितना मिलेगा यहां से यहां तक total सब्स्टेग करेंगे तो वेलो हाएगा 10 और यहां से यहां सब्स्टेक करेंगे तो वेलो हेगा 41, so कौनसा नस्डे होगा, यह नस्डे होगा, तो सिले हम लिख सकते है, so 20 is the nearest, 20 is the nearest whole number, whole number of root over 410, यह होगा उसका solution, यह single number बनेगा, 6 के लिए हम divide करेंगे, इधर 2 देंगे, तो इधर भी 2 देंगे, 4 होगा, तो value क्या आएगा, 2 निचे आएगा, सबस्टेक करने के बाद, next हम इन 0 को ला सकते हैं, तो next इन दोनों को add करेंगे, तो 4 होगा, तो 4 ताइम्स अब देंगे, 4 इधर भी 4 देना तो value आएगा, 176, जब इसको सबस्टेक करेंगे, तो value मिलेगा, हमें 24, therefore अभी हमें क्या करना पड़ेगा, 24 हमें remainder मिल गया, तो यह जो number यह है, root over 600, sorry, root over 600, root over 600 का पहला जो square number है, इसको find करना पड़ेगा, वो perfect square number find करना पड़ेगा, therefore perfect square equal to, perfect square, perfect square equal to 600 से जब हम 24 सबस्टेक करेंगे, तो value कितना आएगा, 576 आएगा, 576 को यह जो 24 है, 24 into 24 जब करेंगे, तो 576 मिलेगा, तो इसको हम लिख सक्ते है, 24 सको लिख सक्ते है, now we know that, now we know that, root over 600 is between, root over 600 is between कितने कौन कौन सी नबर के 20 में होगा, यह 24 यह आगे रहेगा, 600 के आगे रहेगा, इससे थोड़ा ज़ादा होगा, इसका जो square root हम निकालेंगे, इसके आगे होगा, and 25, 25 की 20 में रहेगा, therefore अगर हम 24 को square करेंगे, तो value निकल के आएगा, 576, and 25 को square करेंगे, तो value कितना निकल के आएगा, 625, तो value है 600, इसके आगे का नंबर होगा, 576, और इसके पीशे का जो नंबर होगा, 625, तो 600 को जब हम यहां से यहां तक जब जाएगे, तो इसका difference कितना आएगा, इसका difference आएगा, 24, and इहां से यहां तक जब जाएगे, इसका difference आएगा, 25, तो ES का क्या हो बनेगा 576 का नस्टिक वाला number whole number होनेगा तो इसलिए हम क्या लिख सेक्टे है Here we see 576 is closer to 600 तो 600 की closer कौन सा है 576 then 6 to 5, 6 to 5 से 576 क्या हो गया closer हो गया So 24 is the nearest whole number of root over 600 यह बनेगा असका solution Question 1C, तू 250 का हम remainder find करेंगे यह एक PR बनेगा, यह single number बनेगा तू 250 में हम 1, 1 से माल डिवाइड कर सकते है तू इधर 1 आएगा, next value क्या आएगा? 1, 1 and 5 0 होगा तू इंदोनों को add करेंगे तू 2 आएगा 150 को हम डिवाइड करेंगे 5 and 5 जब देंगे, 5 5 जब 25 का 5 करेंट होगा 5 to the 10, 10 plus 2 equal to 12 यह आएगा तू नीचे हम जब सबस्टेक करेंगे तो गेलों निकल के आएगा 25 होगा इसका remainder Therefore, perfect square equal to perfect square perfect square equal to कितना होगा? 250 से जब हम 25 को सबस्टेक करेंगे तभी हमें इसकी आगे का perfect square मिलेगा तो 225 तो 225 को हमें कब मिलेगा? जब हम 15 into 15 करेंगे तभी हमें मिलेगा तो 15 into 15 का मतलग कितना होगा? 15 square Now we know that Now we know that Now we know that root of her 250 is between is between 250 किसकी बीज में होगा? 15 and 16 So ये जो 250 है 250 को जब हम root करेंगे जो भी value निकल के आएगा मानलो x निकल के आया ये value कहां रहेगा? ये 15 and 16 की बीज में रहेगा तो अभी हमें find करना है कि x को x and 15 इन दोनों की 20 में जो difference कितना है? इन दोनों की 20 में difference कितना है? तो जिस में भी difference कम आएगा वो ही उसका nearest whole number बनेगा तो next हम क्या करेंगे? Therefore ज़र 16 लिखना रहे गया है 15 and 16 Therefore 15 square equal to 2, 2, 5 and 16 square equal to 2, 5, 6 2, 2, 5 and 16 square का value है कितना? 2, 5, 6 इन दोनों की 20 में कौन सा number है? 2, 5, 0 तो अगर हम difference find करना चाहे है तो यहाँ से यहाँ तक difference कितना आएगा? 25 आएगा और यहाँ से यहाँ तक difference कितना आएगा? Only 6 आएगा तो यह जो number है इस number का जो perfect square root है वो इसका नस्डिक होगा तो यह ही वनेगा इसका answer 256 is closer to 250 then 225 So 16 is the nearest 16 is the nearest whole number whole number of root of her 250 यह होगा आज़का answer Question 1 बिस 750 750 का हम remainder find करेंगे 750 तो पहले हम pair करेंगे यह बनेगा pair और यह singular हैगा तो 2 into 2 जब करेंगे 4 आएगा तो value कि आएगा 3 तो इसको पी नेचे लाएगा 50 होगा next इन दोनों को add करेंगे तो 4 मिलेगा तो अभी हम 7 times इधर देंगे इधर भी 7 times लिखेंगे तो 77,49 का 9 होगा के लिखेंगे कितना होगा 4 होगा तो 7,4 जा 28 28 प्लास 4 इक्वेल तो 32 यह बनेगा और इनको जोब सबस्टेक करेंगे तो इसका remainder आएगा 2,1 अभी हम यह जो नमबर है 750 750 का पहले वाला जो perfect square नमबर कौन सा है जाएगो, ऐसको find करेंगे उसको केसे find करेंगे ज़सद इसको सबस्टेक करके इसको find करेंगे Therefore, perfect square एक्वेल तो perfect square perfect square perfect square एक्वेल तो 750-21 हिंट उनको जब सबस्टेक करेंगे तो भीलुआएगा 7 to 9 7 to 9 क्येसे मिलेगा दो हम 27 into 27 करेंगे तो 27 इन्टू 27 इक्वेल हमें मिलेगा 7 to 9 27 इन्टू 27 इक्वेल हमें कितना लिख सकते है 27 स्क्वार लिख सकते है अभी हमने क्या जाना कि यह जो root of our 750 है 750 किसकी बीज में है 27 and 28 इन्टूनों की बीज में root of our 750 है तो यहां से यहां तक का difference और यहां से यहां तक का difference हमें find करना है So 750 is between 27 and 28 Therefore 27 को जोब हम square करेंगे तूसका मेलो कितना आएगा 7 to 9 आएगा And 28 को जोब हम square करेंगे इसका मेलो आएगा 7 to 8 4 आएगा तो अभी हमें क्या करना पड़ेगा तो टेल वेलो हमें दिया है 750 750 से यह जो 7 to 9 7 to 9 को जोब subscribe करेंगे तो वेलो कितना आएगा 21 आएगा यह तो पहले इधर remainder बना है 21 आएगा मतलब यह जो 27 से यहां का difference कितना मिलेगा 21 मिलेगा नेक्स 7 8 4 से हम 750 को जब subscribe करेंगे तो वेलो कितना आएगा 34 आएगा तो यहां से यहां तक का difference 34 मतलब 27 जो नमबर है वो नमबर है वो ही root over 750 का नजड़े होगा मतलब closest होगा तो हम यह इधर लिख सेखते है here we see 7 to 9 is closer to 750 750 का closer का है 7 to 9 is closer to 750 then 7, 8, 4 so 27 is the nearest whole number of 750 यह होगा असका